हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू जोब फाइंडर जोब फाइंडर में आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं हर्याना पुलिस परिक्षा के लिए कंप्यूटर का सेशन ठीक है और यह इसका पार्ट फाइव है अगर आपने चारों पार्ट नहीं देखे तो उनको भी जा लेना और एक वीडियो यह है यह भी करण्ट अपरेकर टोप है जो कि महत्तपून न्यूकति हैं और यह सो के लगवक न्यूकति हैं जो कि मैं आपको करवा रहा हूं इसका ही मैंने पार्ट बन अप्लोड कर दिया है इसको भी जाकर जरूर दिख लेना लिंक आपको डिस्क के कोश्चन डिसकस कर चुके थे आज हम आगे कोश्चन डिसकस करेंगे ठीक है तो देखिए जापका 26 वा कोश्चन अवो है कंप्यूटर की कीबोर्ड में कितने एरो बटन होते हैं और देखिए मैं बिल्कुल भी समय वेस्ट नहीं करूंगा मैं आपको डिरेक्ट ही एंस कितनी बार दोहराई गई है ठीक है इसके ओप्शन आपके सामने स्क्रीन पे हैं और राइट अंसर हमारा क्या होगा ओप्शन भी दो बार जो है इन बटनों की संख्या दोहराई गई है नेक्स्ट कोशन दिखिएगा 28 कोशन है कंप्यूटर में माउस के नीचे रखी सलेट के आकार की वस्तू को क्या बोलते हैं अब देगे माउस जिसके उपर हम रखते हैं सलेट के आकार की वस्तू उसको हम क्या बोलते हैं यह आपको बताना है और उसको हम क्या बोलते हैं माउस पैड बोलते हैं ठीक है यह आपको शद पता ही होगा नोर्मल सा वर्ड है यह ने माउस जो है वो हमारा क्या है एक input device है next देखेगा data किस रूप में हो सकता है तीसवा question और देखे इसका right answer होगा option E, A और B data लिखित भी हो सकता है और लिखित भी हो सकता है ठीक है next देखेगा question computer तो था मानव का संपर्क dash के द्वारा होता है और right answer क्या होगा option A रहेगा हमारा computer तो था मानव का संपर्क input और output के द्वारा होता है ठीक है हम computer में input करेंगे तो वो हमको output देगा समझ गए ठीक है इसलिए input और output उदरा इसका संबंध होता है next देखेगा 32 नंबर निवेश यानिकी निर्गम के प्रकार में कौन शामिल नहीं है तो इसका जो right answer होगा वो क्या होगा उमीद है अपना answer दे दियोगा option B प्रकाश मध्यम next question देखेगा next question देखेगा next question आपका निम्न में से कौन सा mouse जैसा कार्य करता है ठीक है 33 question है और इसका right answer होगा option D trackball trackball भी बिल्कुल mouse की तरह ही कार करता है ठीक है आपने इसको देखा भी होगा अगर आप PC use करते हैं ठीक है next question देखेगा इन में से कौन सा input device नहीं है ओके और right answer होगा हमारा option D VDU ठीक है आपको बता है यह एक output device होता है ठीक है next question देखेगा हमारा next question है mouse का कौन सा button समानेता है OK के लिए प्रयोग में लाया जाता है यह तो important question है और एकदम simple question है कौन सा है बाया button यानि कि left right पे हम click करेंगे अगर हम left पे click करेंगे तो वह हमारा OK हो जाता है ठीक है next question देखेगा सरवादिक तेजगती का printer कौन सा है simple सा question है इसका भी आपको answer आता होगा 36 question और laser printer जो होता है वो क्या होता है सरवादिक तेजगती का printer होता है next question देखेगा LCD का पूरा नाम क्या है ओके राइट अंसर हमारा क्या होगा इसका liquid central display ठीक है LCD का पूर्ण रूप क्या है sorry मेरे से गलती होगा liquid crystal display होता है option D is a right answer ठीक है liquid crystal display next question देखेगा next question है computer system में dash के माध्यम से text और numerical data प्रवेश कराने की 35 सरवाधिक समाने समाने पदती है ठीक है उमीद करते हों question समझ गे होंगे नहीं समझा तो आप दुबारा से पढ़ लिजेगा तो right answer के आगा option A होगा keyboard ठीक है अगर हम keyboard में numerical भी होता है और alphabet भी होता है हम जो press करेंगे वही हमारे computer में जाएगा ठीक है वही हमको input देगा समझ के होंगे next question देगेगा 39 output devices नमांकित निमलिखित समभव बनाते हैं दुबारा से question पढ़ लेते है output devices निमलिखित समभव बनाते हैं यानि कि output device होते हैं वह समभव तक क्या बनाते हैं ये आपको बताना है और इसका right answer होगा option A data दिखाना या फ नो में भी आया हुआ है document की hard copy dash की जाती है ओके right answer क्या होगा option A print पर printer पर print की जाती है कोई document की hard copy उसको printer पर क्या कर सकते हैं print कर सकते हैं और कोई option बिल्कुल भी perfect नहीं बैठ रहा है next question देखिएगा next question निमलिखित में से किस समू में केवल input device होते हैं और इसका right answer होगा हमार याने कि आपको यह बताना है कि किस के अंदर जो है इन में से input device है तो option D हमारा बिल्कुल right रहेगा mouse भी input device है keyboard भी input device है और scanner भी हमारा input device के अंतरगत आता है next question देखिएगा निमलिखित में से किस समू में केवल output device है ठीक है 42 है और देखिए इसका right answer क्या होगा option D रहेगा plotter printer और monitor ये तीनों की तीनों क्या है output device के अंतरगत आते हैं next question देखिएगा computer के memory में डाला गया कोई आकड़ा या निर्देश को डैश माना जाता है तो क्या बोलते हैं उसको उसको हम बोलते है input है computer के दर हम कोई भी data या फिर कोई भी आकड़ा डालेंगे तो उसको हम input ही बो होगा computer के memory में डालेगा कारे को परदर्शित करता है यानि कि कौन दिखाता है तो दीकि monitor ही monitor भी सब को शो होता है right answer option C रहेगा हमारा monitor next question देखिएगा next scanner dash scan करता है 46 question है और option आपके सामने screen पर given है तो scanner क्या करता है दीकि pictures भी scan करता है और text भी scan करता है यानि कि दोनों ही ची खेलना आसान हो जाता है तो यह तो बहुत ही simple सा question हो गया आपको इसका answer होता होगा joystick देखिए joystick आपने देखिए गेम वीडियो गेम में इस टाइप की बनी होती है joystick ठीक है handle type का होता है इससे जो है game खेलना और भी ज्यादा आसान हो जाता है next question हमारा 48 soft copy एक output device है तो hard copy क्या है 48 और देखिए इसका right answer क्या होगा हमारा c hard copy एक printed output होता है ओके उमेद करता है यह भी समझ में आ गया होगा next question देखिएगा next question है control shift और alt dash को dash कुंजिया कहते हैं ठीक है control shift और alt इसको कौन सी कुंजिया बोलते है important question है तो देखिए इसको modifier कुंजिया बोलते हैं ठीक है important question थ next question देखिएगा 50 question है हमारा अधिकांस products पर printed line के pattern को dash कहते हैं ठीके printed line के pattern इनको मैं समझा दूँ देखिए आपने कोई box देखोगा आपने कोई माले चीच खरिदली original तो original की पहचाने के लिए आपको ऐसे बार कोड दिया होता है देखोगा अपने इसको scan भी करते हैं तो उ मित करता हूँ गाइज यह आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सपेक्टिड कोश्चन के साथ तब तक एलिए थाइंक्यू